यह वो रोड है, दोनों तरफ इसके खने जंगल है, आपको दिख रहे होंगे, जिस रोड से हम आए हैं, उस रोड को तो चोड़ा करने के नाम पे सेंकडों पेड़ों को काटा गया है, और मुझे अभी जो गाओं वालों ने बता है कि यह रोड जिस पे हम खड़े हैं, यह पूरी की पूरी रोड ही नहीं है, इस रोड से उन्होंने सार्क चौक तक जो है, इस नई रोड को बनाया है, और आप देख सकते हो, जंगल के बीचो बीच यह सड़क है, यहां जंगल था पहले, जंगल था यहां पे पहले, पेड़ थे बाखादा, और डेश की सबसे करती के उपर इन निशानों को भी देख के सकते हो, कि अभी तक यहां पे काम चल रहा है, क्यों चल रहा है, क्योंकि कितने पेड कटे, इसका फैसला उन जड़ों और तनों से होगा, जो कटे हुए दिखेंगे, तो उनको भी उखाड के, उनको भी निप्टा दिया जा, और चतरपूर से अंदर घुसे, गौशाला रोड पे, आप लोग यहां पे पहली बार आएं, और आप पत्रकारों में से मुझे एक दो ने कह दिया, कि मंत्री जी इस सड़क के एक तरफ तो सारे फार्माउस है, बड़े-बड़े करोड़ पतियों के, अरपतियों के, और एक जंगल था, पहली बार में आपको दिग गया, तो अगर रोड चोड़ी करनी थी, तो आप फार्माउसों को तोड़ देते, रोड चोड़ी कर देते, जैसे हम किसानों की जमीनों को एक्वाइर करके ये फार्माउस बनाए गए, हम गरीब दिल्ली के गाउओं वालों की जम कामीन भी एक्वाइर होके सड़क चोड़ी कर सकते थे, मगर उनके फार्माउसों को नहीं छुआ गया, जंगल के अंदर ग्यारा सो पेड़ काट दिये गए, एक और मैं आपको बात बताता हूँ, यहां पे, आस पास के लोग बताते हैं, चाहे तो आप इंटर्व्यू ले हैं आके, जब एक बार आपको आके दिग गया कि इस रोड को चोड़ी करने के लिए आप फार्माउसों की जमीन ले सकते हैं, पेड़ों को बचा सकते हैं, तो LG साब को यह बात च्यों नहीं समझ में आई, यह सवाल LG साब के लिए, दूसरी बात, पेड काटने से पहले सु सुप्रीम कोट में गए, यह कहके कि पेड अभी काटे जाने हैं हमें पर्मिशन दे दो, और सुप्रीम कोट ने पर्मिशन डिनाय करी और यह कहा, क्या और कोई तरीका भी है रोड चोड़ी करने का, पेड़ों को बिना काटे, आप सोचिए सुप्रीम कोट जो वहाँ फार्माउसों और फार्माउस मालिकों को करोणों रुपे का फाइदा पहुचाया गया, और इसके अंदर बड़ी गड़वडी की आशंका साफ साफ नजर आ रही है, उन फार्माउसों को डबल फाइदा हो गया, क्योंकि अब उनके सामने की रोड जो इतनी छोटी सी तो उनको तो आपने उनकी तो कीमतों के अंदर इजाफा होगे जो यहां लोकल बता रहे हैं कि एक फार्माउस अगर वो एक रुपे का था तो अब वो पांच रुपे का हो गया उस रोड की चौड़ी होने के बाद तो फार्माउसों को जिनकी जमीने लेके आपको रोड बड़ी करनी थी उन फार्माउसों की जमीन को बिना चुए उनको करोड़ो रुपे का फाइदा पहुचाया गया किस ने पहुचाया आप सब जानते हैं